राधे राधे, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे तो मैं भी ठीक हूँ। स्वागत है आपका हमारे चैनल Sangeeta tyagi vlogs में। तो आज मैं लेके आ गई हूँ आपके लिए dailyvlog। हम मैंने किया है वैभव लक्ष्मी का उद्यापन, तो वही मैं आपके साथ शेयर करूँगी किस तरीके से उद्यापन किया, क्या क्या किया, वो सारी चीज़ें मैं आपको आगे बताऊंगी। तो आ, मतलब मैंने 11 रखने की मन्नत रखी थी, वो मन्नत मेरी कंप्लीट हो गई। तो 11 व्रत मतलब 11वें को उद्यापन कर देते, तो आज मेरा 11वां शुक्रवार का फास्ट है लक्ष्मी जी का, तो आज मैं उद्यापन कर रही हूँ उसको। और इस व्रत में जो मैरिड लेडीज़ होती हैं उनको बुला के, मतलब 7 मैरिड लेडीज़ उनको खाना खिलाया जाता है। आप चाहें तो खाना या फिर सिर्फ खीर का प्रसाद दे के भी व्रत मतलब पूरा कर सकते हैं, उद्यापन कर सकते हैं। बट मैंने आज प्रॉपर खाना किया था और उनको मतलब श्रृंगार की चीज़ें जो आप पे बन जाए, चूड़ी, सिंदूर, बिंदी वगैरह, ये चीज़ जो आप पे बन जाए वो दे सकते हैं। ऐसा नहीं कि यही चीज़ देनी है, जो आपके पास बन जाए, आपके से हो, वो चीज़ें आप दे सकते हैं। तो किस तरीके से करनी है हमें पूजा, तो चलिए देख लेते हैं। पूजा वगैरह का मैंने शूट नहीं किया क्योंकि बहुत लेट हो रहा था, क्योंकि 5 बजे तक इसका उद्यापन कर देते हैं और घर के काम तो होते ही हैं सारे, तो इसलिए थोड़े थोड़े क्लिप्स मैंने शूट की हैं, तो वो मैं आपके साथ शेयर कर दूँगी। तो चलिए चलते हैं किचन में और कैसे क्या बनाना है तो वो देख लेते हैं।
तो यहाँ मैंने बड़े पतीले में रख दिया था दूध गर्म होने। तो दूध जैसे ही गर्म हो गया उसमें मैंने डाल दिए चावल। ये चावल मैंने भिगो के रख दिए थे पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तो चावल भी अच्छे से भीग गए। उसके बाद थोड़ा सा इसको चला दें कि जैसे ही आप चावल डालते हैं ना दूध में तो वो नीचे तले में लगने का डर रहता है। तो चावल डालने के बाद थोड़ा सा आप उसे चला दें तो नीचे तले में इतनी जल्दी नहीं लगती। तो इधर मैंने रख दी हैं छोले उबालने दूसरी वाले गैस पे, और खीर मैंने सबसे पहले बनाने रख दी थी क्योंकि खीर में थोड़ा टाइम लग जाता है, तो इसलिए जब तक छोले उबलेंगे तब तक। तो यहाँ मुझे जो श्रृंगार में सामान देना है सुहागिन स्त्रियों को, तो वो सारी चीज़ें मैं इसमें निकाल के एक साथ पैक करके रख लूँगी, क्योंकि सारी चीज़ें इधर उधर फैली हुई थी, सारी चीज़ें अलग अलग थी, चूड़ियाँ अलग थी, ये सारी चीज़ें। तो मैंने ये बॉक्स जो मुझे देने थे, तो ये स्टील के बॉक्स हैं, इसी में मैंने चूड़ियाँ, बिंदी, सिंदूर और जो भी मुझे देना था, रुमाल, मतलब जितना भी जो जैसे जिस पर बन जाए उस तरीके से आप कर सकते हैं। तो मैंने इसमें रख रख के और सब पैक कर दिए थे, जिससे कि मुझे जब पूजा पाठ हो तो मुझे देने में भी इजी हो जाए और पूजने में भी इजी हो जाए। तो ये सारी चीज़ें मैं पैक कर ले, पूजा के स्थान पे रख लूँगी, जहाँ पे मैं पूजा करूँगी वहाँ पे इसको रख लूँगी और पूजने के बाद सबको दे देना है। तो यहाँ पे किताब बहुत मेन होती है, तो ये किताब तो देते ही देते हैं। और ये श्रृंगार की चीज़ें आप पे बन जाए उसके अकॉर्डिंग कर सकते हैं। कुछ लोग इसमें कपड़े भी देते हैं, तो मैंने कपड़े की जगह पर एक रुमाल रख दिया था। तो यहाँ मम्मी मेथी साफ़ कर रही हैं, मम्मी ने मेथी आलू की सब्ज़ी काट दी थी। तो इधर मैं छोले बनाऊंगी, तो यहाँ छोटे वाले पतीले में मैंने चाय का पानी उबालने रख दिया, क्योंकि छोले उबालने में मैंने चाय पत्ती नहीं डाली थी, इसलिए मैंने इस तरीके से पानी उबाल लिया। तो ऐसे अगर आप डालेंगे तो इससे कलर बहुत अच्छा आता है, टेस्ट भी अच्छा आ जाता है।
तो यहाँ मैं प्यूरी बना रही हूँ मतलब छोले बनाने के लिए। तो यहाँ मैंने टमाटर, अदरक, हरी मिर्च इन सबको कट करके मिक्सी में डाल दूँगी। उसके बाद में इसको पीस के इसकी प्यूरी बना लेना है। तो मम्मी ने उस दिन बहुत हेल्प कर दी थी। मम्मी ने मतलब कोई जैसे अकेले होती हो ना तो कोई हो ना तो बहुत इजी हो जाती हैं चीज़ें आपके लिए। तो मम्मी साथ के साथ बर्तन साफ़ करती जा रही थी, जैसे सब्ज़ी काट के रख दी, धनिया बीन के रख दिया और आटा मम्मी ने लगा दिया, पूड़ियाँ सेक दी। जैसे मैं खा, सबको खाना खिला रही तो मम्मी पूड़ी सेकती जा रही थी इस तरीके से। तो मम्मी बहुत हेल्प कर देती हैं ऐसे। तो यहाँ पे मैंने सब्ज़ी जो टमाटर वगैरह हैं वो कट कर लिए हैं। तो मिक्सी में फिर साइड में रख दूँगी क्योंकि अब गैस चल रही है ना तो उसको चलाएँगे ना तो ये जो गैस जल रही है उसको बुझने का डर रहता है। तो उसके बाद ये तेल मैंने थोड़ा सा निकाला था सुबह तो ये अच्छा तेल था, सुबह ज़्यादा आ गया था कढ़ाई में, इसलिए मैंने इसको एक कटोरी में निकाल के रख दिया था कि शाम को यूज़ कर लूँगी। तो वो तेल डाल देना, थोड़ा सा तेल और ऐड कर दूँगी। तो तब तक मैं टमाटो प्यूरी बना लेती हूँ, जब तक हमारा तेल गर्म होगा। तो यहाँ मैंने मिक्सी में पीस लिया है। तो ये हमारी टमाटो प्यूरी बनके तैयार हो गई है। तो ये देखिए, इसको पीस लेना है, बिल्कुल बारीक पेस्ट बना लेना है, क्योंकि अदरक के थोड़े थोड़े पीसेस रह जाते हैं ना तो फिर खाने में जैसे बच्चे खाते हैं तो बच्चों को भी नहीं समझ आता, बड़े लोग तो चलो खा लेते हैं, बट बच्चों को हरी मिर्च का पीस आ गए तो वो नहीं खाते हैं, तो इसलिए। तो यहाँ मैंने छोले देख लिए हैं, छोले भी अच्छे से उबल गए थे, छोले में चार से पाँच सीटी लगा दी थी। उसके बाद मैं खीर को भी देख लेती हूँ कि साथ ही साथ सारी चीज़ें हो जाती है। खीर बनने में थोड़ा टाइम लगता है तो खीर काफ़ी टाइम में दो दो से ढाई घंटे लग गए थे खीर बनने में। तो यहाँ बर्तन ढूँढने में भी बहुत हो जाता तो यहाँ डुग्गू बार बार आ रहा था, उसको सुनाना था, याद कर लिया था तो बट मेरे पास टाइम नहीं था। मैंने बोला कि आप ना बुक्स बंद, बुक जो जिसमें से याद करें उसको बंद करके रफ़ नोटबुक में आप लिख लो, उसके बाद मैं चेक कर लूँगी कि आपने सही लिखा है। तो यहाँ मैंने निकाल ली है तेज़ पत्ते, लाल मिर्च जो कि मैंने घर में ही सुखाई थी वो, और दो से तीन हरी इलायची, चार से पाँच काली मिर्च और दो से तीन लौंग, इस तरीके से डाल के साबुत मसाले डाल दो तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसमें दालचीनी का टुकड़ा भी डाल दो तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो ये सारी चीज़ें डाल के इसमें ज़ीरा, हींग डाल के और टमाटो प्यूरी मैंने ऐड कर दिया। उसके बाद इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। जैसे ही जो हमारी टमाटो प्यूरी में से तेल सेपरेट हो जाए, जो मैंने टमाटोज़ डाले हैं उसमें से तेल सेपरेट हो जाए, उसके बाद में इसमें मसाले, कुछ बेसिक मसाले होते हैं वो ऐड कर देते हैं, जैसे हल्दी हो गया, धनिया पाउडर हो गया, लाल मिर्च हो गया, ये सारी चीज़ें डाल के अच्छे से चला देना है। और जो मिक्सी के जार में थोड़ा बहुत टमाटर चिपक, चिपका रह जाता है ना ग्रेवी, तो उसे धो के भी इसमें डाल दो। उसके बाद जो मैंने चाय पत्ती का पानी छान के रखा था वो मैं जार में ही छान लूँगी, जिससे कि साइड में जो लगा है वो भी छूट जाएगा, वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। तो जैसे ही हमारा तेल सेपरेट हो जाएगा टमाटर में से, उसके बाद ये पानी मैं ऐड कर दूँगी। तो यहाँ मसाले भी मैंने ऐड कर दिए हैं। तो देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है।
तो धनिया पाउडर भी डाल दिया, हरी हल्दी भी डाल दी, लाल मिर्च भी डाल दी तो सारी चीज़ें चला लेनी है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो नमक भी मैंने ऐड कर दिया, कुछ मैंने छोलों में भी ऐड कर दिया था जब उबाले थे। छोले उबालने में अगर नमक ऐड कर दो ना तो छोले बहुत अच्छे से उबल जाते हैं और नमक छोलों में सॉल्टेड हो जाता है मतलब छोले भी सॉल्टेड हो जाते हैं। अगर उबालने में नहीं डालते हो ना तो जब छोले आप सब्ज़ी बन जाती तो खाने में ना वो फीके फीके से लगते हैं छोले। तो आप उबालने में नमक डाल देना चाहिए। तो यहाँ जो मैंने चाय पत्ती का पानी उबाल के रखा था वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। उसके बाद जो छोले उबाल के रखे थे वो भी ऐड कर दिए हैं। तो यहाँ मेरी सब्ज़ी बन के तैयार हो जाएगी। ये सब जैसे ही हमारी छोले की सब्ज़ी बन जाएगी, इसके बाद मैंने मेथी आलू की सब्ज़ी चढ़ा दी थी। तो मेथी आलू की सब्ज़ी छोंकने के बाद मैं चली गई थी पूजा करने। तो मम्मी फिर सब्ज़ी देखती रही थी और यहाँ मैंने खीर में डाल दी है चीनी तो मैंने एक कटोरी चीनी ऐड कर दी है। तो उसके बाद हम खीर में तड़का भी लगा देंगे। तो खीर में तड़का लगाने से ना टेस्ट बहुत अच्छा अच्छा आता है। जब हलवाई खीर बनाते हैं ना तो इसी तरीके से तड़का मारती है तो उनकी खीर बहुत अच्छी लगती है। जैसे भंडारे वगैरह में जो खीर मिलती है ना, वैसा टेस्ट आ जाता है। तो यहाँ मैंने एक चमचा रख दिया है, इसमें जैसे एक चमचा गर्म हो जाएगा, इसमें एक चम्मच घी डाल के, इसी में मैं इलायची डाल के इसमें तड़का लगा दूँगी। और अगर आप चाहें तो जैसे ड्राई फ्रूट्स जो आप इसमें ऐड करने हैं खीर में, वो भी तड़के के साथ ऐड कर लें तो उससे बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। तो ड्राई फ्रूट्स तो खैर मैंने ऐसे ही डाल दिए थे। तो यहाँ जैसे घी गर्म हो जाए, उसमें जो इलायची पाउडर हमने बना के रखा है, वो इसमें ऐड कर देना है। तो ये टिप है, ये हलवाई ने बताई थी तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। कुछ लोग ना जैसे घी में ही चावल को छोक के बनाते हैं तो उससे भी टेस्ट अच्छा आ जाता है। तो कैसे भी बना लो तो बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। तो खीर भी हमारी बन के तैयार हो गई और चमचा इसमें ही चला गया था, छोटा था। यहाँ मैंने पूजा कर ली थी। तो यहाँ मैंने हल्दी का चौक मतलब बना दिया था, हल्दी से लीप के चौक मिट्टी से बना मतलब आटे से चौक बना दिया था। उसके बाद यहाँ वैभव लक्ष्मी के जो श्रीयंत्र होता है, लक्ष्मी जी की मूर्ति होती है, ये सारी चीज़ें रख के सोने के गहने की पूजा करते थे। ये सारी विधि किताब में लिखी हुई है तो उसमें से आप देख के कर लें। तो यहाँ भोग भी लग गया है। तो यहाँ इन सबको खाना वाना इन लोगों ने खा लिया है और सुहागिनों को जो किताब वगैरह जो श्रृंगार का सामान मैंने देना था वो भी दे दिया है। तो यहाँ सब लोगों ने खाना खा लिया था और एक और तो यहाँ सब लोग खाना खा लिया है। तो ये बच्चे भी थे तो बच्चों ने भी खाना खा लिया है। तो यहाँ देखिए कितने सारे बर्तन हो गए हैं तो मैं पकड़ लेती हूँ बर्तनों को साफ़। मम्मी खा रही है खाना और मैं पूड़ियाँ सेक दूँगी, फिर मैं खाऊँगी खाना। ये है नहीं, ये गए हैं जयपुर। मिलती हूँ मैं बर्तन साफ़ करने के बाद तो देखो।
तो आपने देखा ही आज मैंने किया वैभव लक्ष्मी का उद्यापन और सबका खाना पीना हो गया है। अब किचन में थोड़ा बहुत काम रहेगा क्योंकि ये जयपुर गए हुए थे तो ये भी आने वाले हैं, बस ये आ जाएँगे तो इनको खाना वाना खिलाऊँगी। तो मैंने तो मैंने सोचा मैं कर दी थी इस ब्लॉग का एंड। अगर ब्लॉग अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें। Thanks for watching, bye bye, take care, bye bye. Mata Rani सबकी मनोकामना पूरी करें। Bye bye.